शिमारू के नई वीडियो के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें तुम ठीक तो आर्थी दिखानी दिद्धा क्या आपको मैं गिर जाके और मेरा तौब आर्थी तुम कुनाल से नहीं मिलोगी आप कौन होते हैं मुझ पर हुकम चलाने बाली तुम्हारी भावी आर्थी अगर तुम कुनाल से मिलने गई न तो मुझे मजबूरन ये बात अभय को बताने होगी तुम्हारी भलाई के लिए अगर मुझे तुम्हारा दुश्मन भी बनना पड़े न तो मैं वो भी बन जाओंगी कोई तो बात है जो आर्थी चुपा रही है मुझे पता कर नहीं होगा दुश्मन अश्यदा भावी आप मेरी दुश्मन नफरत करते मैं आपसे दिल से नफरत करते हूँ कुनाल कुनाल ना कबसे अरे कबसे नीबू पानी का इंधिदार कर रहा हूँ अब सार फटके बहार आजागा तब दोगी क्या अब क्या हुआ? क्या सोच रहे हुए? अफे वो मैं… आप यह नीबू पानी पीछे मैं आपके लिए और बना कर लाती हूँ कर दोगी कुनाल प्लीज प्लीज मुझे माफ कर दो मैं तुमसे मिलने आने वाली थी और वो श्रद्दा भाभी उनकी हुजा से मैं मिलने नहीं आ पाई कोई बात है? तुम पहले यहां बेटू श्रद्धा की बातों का बुरा नहीं मानते हैं खास्ता और सेंसी आलात है यह न? अरे! यह देखो, क्या लागा है मैं तुमारे? आज तुम्हारे लिए इबली तुम मेरा कितना ख्याल रखते ना कुनाल? क्यों नहीं रखोंगा? परी प्यारी आर्ती मेरे होने वाले बच्चे की माजो बनने वाली है आर्ती? कुनाल आर्ती तुम तुम माँ पलने वाली हो? चलो भावी, हाथ छोड़ो मेरा चलो आर्ती कहां लेके जाहे आप? हाथ छोड़ो भावी, हाथ छोड़ो मेरा भावी, हाथ छोड़िये, कहां लेके जाहे आप मुझे अभी पार कोई जी, बुवा जी, अभे, कहा है आप सब जल्दी बाहर आएए? अभी क्यों सब को बुला रहे हैं? अभी? प्लीज, अभी? अभी जी, आप जल्दी से वरुंजी और खीर्थी को लेकर उपर आजएए, अभी आएए अरे, सुबा सुबा क्यों घर सर पर चड़ा लिये तुमने? पताती हूं अपर, पहले एक बार सब को आतो जाने दीजे क्यों हो शुदाफ, इस जल्दवाजी में हमें क्यों बुला है? यह खुशी का मौका है, सब के साथ मिल बाटकर मनाया जाता है ना? आप मामा बनने वाले हैं और आरती माँ बनने वाली है इस कुर्णाल का खुण मेरी बैन के बच्चे में इमा कुराब हो गया तुमारा तुमार सुभाई यह मनूज खबर देने के लिए सब कोई कठा किया तुमने? कैसी बाते कर रहे हैं आप अभे एक औरत के लिए माँ बनना उसकी संदगी की सबसे खुबसूरत खबर होती है सही कहा रही हो तुमशड़ा लेकि यह भी तो सच है ना कि इस बच्चे का बाप वो शैतान कुणाल है हाँ वर्ण जी लेकिन उस बच्चे की मा आपकी बहन आरती है तुम सिर्फ बात को घुमारी हो श्रदभा सचाही को चपा नहीं सकती हो तुम अरे बच्चे में माबाब दोनों का खून आता है अगर इस बच्चे में कुनाल के रंग दिखे तो हम क्या करेंगे पच्चे खून से नहीं वो सीखते हैं अपने संसकारों से और आर्थी के आने वाले पच्चे नहीं रिपाथी परिवार के गुड होंगे अब फर बात पे न बड़ों से बहस नहीं कर सकती है हमने भी दुनिया देखी तजूर्वे से कह रहे हैं कि इस बच्चे में कुनाल के भी गुण आ सकते हैं हमें तो ये सारी बाते सुन के ताजूप हो रहा है हैरानी हो रही है कि हमारे घर के बड़े हैसी दक्यानों से पाते कर रहे बच्चा भी पैदा भी नहीं हुआ इस पहले है अप लोगों ने फैसला ले लिया कि भो राम बनेगा क्या रावन वाजी में सब के बारे मैं सोच भी ने रहा हूँ मुझे बस फिक्र इस बात की है कुणाल इस बच्चे के भाने से मेरी बहन से फिर से रिष्टा जोड़ने जाएगा जो मैं वने नहीं दूँगा कैसी बाते कर रहे हैं आप अभे हम सब है ना हम उस कुणाल को इस बच्चे पर हग जमाने कभी नहीं नहीं देंगे पिता है वो इस बच्चे का और कानूनी दोर पे भी आप उन दोनों को अरग नहीं कर सकती हम तो बस यह सोच रहे हैं कि क्या भरोसा उसका कल को आ जाए प्रॉपर्टी से अपने नाम का हिस्सा मांगनी के लिए कभी तो पैसे और प्रॉपर्टी से उपर उठो कीर्थी अभी यहां पैसो और प्रॉपर्टी की बात नहीं हो रही है रिष्टे और तरवरिश की बात हो रही है मुझे तो समझ नहीं आ रहा है कुनाल कैसा है क्या है यह सब जानते है तो इनको लेने तो इनका फैसला और फिर असल में तो ये फैसला आर्थी को लेना चाहिए कि वो कुनाल जैसे इंसान का बच्चा अपने साथ रखना चाहती भी है या नहीं रोश्नी तुम खुद को एक औरत कहती हो एक औरत होने के बावजूत भी ऐसी घिनोनी बात कैसे कर सकती हो तुम तुम खुद ही सोचो ना क्या एक माँ होने पर तुम अपने बच्चे की जान ले सकती हो नहीं ना और आप सब एक इनसान के पापों की सजा उस आने वाले बच्चे को क्यों दे रहे वो ये सब क्यों जेले और आप सब से मुझे ये उम्मीद नहीं थी कि इस घर की बेटी को आप ऐसी सजा देंगे आरती पहली बार माँ बनने वाली कम से कम इस बात के लिए उसे आशिरवात तो दीजे आरती इस घर के एक लौती बेटी है क्या वो अपने परिवार के साथ इतनी बड़ी खुशी भी नहीं बार सकती मेटा तुम हमारा नामी कहने कह सचाना फूरा थे हैं हमेशा कुशे हो हमेशा कॉशे हो हमे भी थोड़ा पयार कर लेने डीजे और हम वो आनानी बनने वाले उसे हम बहुत सारा प्यार करेंगे और बहुत बिगाड़ेंगे तुम कुछ नहीं का होगी हमे हम बनेंगे बड़ी नानी मातरा नी आपको और आपके बच्चे को स्वस्त्र रखे बहुत बहुत बढ़ाय आति तुम्हें हमारी कोई भी मदद चाहिए होगी तो हमें बताना इस घर में ड्रामा खतमी नहीं होता है अरे भाई आरती ने जो हम ये नन्नी सी खुशी दी है उसके आगमन के लिए हमें तयारियां भी तो करनी है ढोल नगारे बजा कर हम सब को बताएंगे इस घर में एक नन्ना मेमान आने वाला है बिल्कुल हम पूरे जैशन के साथ और सारे रस्मों के साथ नन्नी खुशीयों के आगमन का जैशन मनाएंगे और पालना मेव श्रदा सजाईगे और नन्नी खुशीयों का आगमन नीचे वाले घर से होगा और इसकी जिम्हदारी बड़े मामा और मामे की होगी देके श्रदा तुम्हे जो आर्थी के लिए किया है ना सिर्फ भावी के जिम्मदारी में निभाई गए बल्कि एक माँ बहन और एक पकी दोस का भी फर्च ने भाया है तुम्हेशा कुश्रों हमारी श्रदा का क्या ही कहे इस पर को जोड़े रखने के लिए घर्वालों से भी लड़ जाती है शिदा सॉरी मुझे तुम तरह से चिलाना में चाहिए पहुए जितनी तारीफे बटोर में है बटोर लोशत्था क्योंकि इस नन्नी खुशियों के आगमन में तुम्हें सिर्फ लोगों से दिखकार मिलेगी क्योंकि आगमन में तुम्हें सिर्फ लोगों से दिखकार में तुम्हें सिर्फ लोगों से दिखकार मिलेगी क्योंकि आगमन में तुम्हें सिर्फ लोगों से दिखकार मिलेगी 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 आगमन में तुम्हें सिर्फ क्या हुआ अबे, कहा हो गयती है अब? वो, कुछ नहीं, तुम जल्दी काम करो ना? तरसे, पालना तो तयार हो गया है अबे, छे बचे हमें भी नीचे जाना है, सिर्फ एक घंटा रहता है मारे पास तयार भी होना है, जल्दी कीजिए अजे तुम क्या अलागा रही हो, हमने याप मचलिया लटकाएंगी ऐसी मचलिशन में वच्पन में क्यलता था वचल न, पूरा अपने मामा पर जाएगा आपके जैसा, मतलब गुसल मतलब कर रहे होगा आप हर बात पे इतना गुस्सा क्यों करते हैं हम न, ये वाला लगाएंगे ये कितना प्यारा है, फिर्कुल आर्थी के जैसा तो हलो, ये पान न, आर्थी के लिए मेरे भाँजय के लिए वो सिर्फ मामा की चलेगी यहाँ आप न, अपनी मामा की नौमीने के बात दिखाएगा अभी सिर्फ भावी और मामी की चलेगी हम ये वाला ही लगाएंगे अर्थी मुझे आर्थी के बार में बिटो सोचना है तुम्हें, तुम्हें मैंने मना किया न, ये नहीं लगेगा तुम हुमेशा यही करती हो, भाई हो किर्थी के टाइम भी तुम्हें क्या कहा आपने अबे? तुम, ये सब पहले भी कभी अब कोई बात नहीं अब है हम ये और वो दोनों ही लगा ज़ाती है वो दोनों है तुम, ये बात नहीं बात नहीं सारे मिठाई के डब्बे आ गये हम ना रसोई में जाके देखते मा को कोई मदद चाहिए होगी तो ए ये क्या नाटक कर रही हो तुम हजे कौन सा नया तमाशा तुम्हारा ये की नाटक तो वो तुम्हारी बीवी कर रहे हैं पहले तो मेरा साथ देने का नाटक करते ह। । अभी भी शद्धा के खिलाफ लेकिन उसका गुस्सा मैं अपनी बहन पर नहीं निकाल सकता आज मेरी बहन की रसम है उसका दिन है आज कलती से भी तुम कोई तमाशा मत करना रोश्णी हमने कल तुम्हें चिताबनी दी थी न कि तुम ऐसा कुछ भी नहीं करोगी मैं समझ में नहीं आता क्या आज तुम शांत रहोगे मैं शांत रहूँ और मेरी खुशियों को दबा के तुम पाठी परिवार जश्न मनाएगा कभी नहीं तमाशा तो जरूर बनेगा तो जरूर शांत रहाँ कर दो कर दो कर दो दो कर दो नमस्ते नवस्तरा बदाई अभेहन जी नानी बनने की खुषी में शुक्रिया शुक्रिया कितने समय बाद इस खर में किलकारियां गूजेंगे अरे बलकुल ठीक कह रही हैं आप अरे आईए ना आप लोग बैठी आईए नमस्ते नानी बनने की बहुत बहुत शब कमा बाद शुक्रिया नानी बनने की खुशी और सभागय हमये में सकता हैं बहुत बहुत बघाईओ नानी जी जुकें यह लो विटा, बहुत-बहुत बताएगे आपको. शृत्अ, विटा, आप यह तुम्हारे साथ ठीक तो है ना? कर्ष्ट, अब बस थोड़ी देर और इंतिजार, इन सब के चेहरों की रंगत उड़ जाएगी. अरे, तनुजा जी, आरती के पती कहा है? जिस बच्चे का जश्न हो रहा है, उस बच्चे के होने वारे पापा ही नहीं दिख रहे हैं. तहीं दिख नहीं रहे हैं, बाहर के एंगे हैं क्या? अब है. अरे, वो किसी जरूरी काम से शेयर्ज के बाहर गये हैं. तो. आंती जी, इसलिए तो. आरती का परिवास उसके लिए ये सारी खुश्या मिलके मना रहा है. और हमसे बहतर जश्ट, आरती के लिए कोई और मना सकता है इसलिए. ये कैसे गिर गया? लगी तो नहीं आपको. चलिए, रसम शुरू करते हैं. हाँ, चलिए. आँटी जी, आपके गले में तो हीरो का हार था ना? अब वही पहेंगे आई ते ना कहां गिया? ए भगवान, मेरा हार कहां गिर गया? कर दो जाए, बार कर दो शुरू कि ए आए, बड़े बच्चे का बाप भूका रह चाहिए. देरी बीरी पे हाथ उठाएगा तुम अबस्टार उठाएगा तुम